हाई एवरीवन अब बात करने वाले हैं PHP के अंदर कंस्ट्रक्टर के बारे में काफी important topic है बहुत बार इसके बारे में इंटर्व्यूस में ही पुझा जाता है और जब भी आप लोग PHP में project बनाओगे oops concept के साथ तो आपको कहीं कहीं पर constructor का use करना ही करना पड़ेगा तो काफी important है हाँ एक चीज़ हो रहा है ऐसा नहीं है कि constructor बस आपको PHP में देखने को मिलेगा कोई भी programming language जो oops वाले concept को support करती है वहाँ पर आपको constructor देखने को मिल जाएगा अब points की बात करते हैं सबसे पहले मैं आपको जो बताओं constructor होता क्या है और इसको define करने के लिए हमें class बनानी पड़ेगी उसका object बनाना पड़ेगा उसके बाद हम लों constructor को define करेंगे हमारी class के अंदर और इसके कुछ uses देखेंगे कुछ example देखेंगे कुछ interview questions भी देखने वाले हैं यह हमारी PHP की playlist है इसके दर 93 parts आ चुके हैं और भी बहुत सारे part आने वाले हैं उनके बाद एक प्रोजेक्ट भी आएगा इवन यह एक complete playlist है PHP की जहां पर आपको interview question भी देखने को मिलेंगे प्रोजेक्ट मी देखने को मिलेगा प्रोसेजरल PHP PHP with oops database connection APIs वगरा सब कुछ यहां पर आपको देखने को मिलेगा सो काफी important playlist है पूरी देखना आपको definitely help मिलेगी आपके PHP के project में भी PHP की knowledge में भी और PHP के interviews के अंदर अब हमारे पहले question की तरफ वापिस चलते हैं कि constructor होता क्या है देखो यह special function होता है class के अंदर हाँ एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है अगर आप लोग PHP में oops वाला concept use नहीं कर रहे means class use नहीं कर रहे हो ना class use अगर नहीं कर रहे हो तो आप constructor का use नहीं कर सकते right so यह special function होता है class के अंदर और automatically call होता है जब भी हम लोग हमारी class का एक object create करते हैं आपने देखा था न लास्ट वाली पार्ट के अंदर मैं आपको यहाँ पर दिखा दिता हूँ यहाँ पर functions बनाते हैं यह तो मैं खुद से call करने पड़ते हैं बट constructor क्या करता है एक अपने आप call हो जाता है और इसका नाम हमेशा fix होता है PHP के अंदर underscore underscore construct करके कुछ और programming language के अंदर define करने का तरीका कुछ और हो सकता है but use और concept बिल्कुल same ही रहता है all right अब मैं आपको दिखाता इसका नाम है constructor.php और यहां पर मैं class बना लेता हूँ class constructor demo even मैंने आपको बता है कि same नाम से class और file होनी चाहिए बढ़ ठीक है थोड़ा अजीव लगेगा अगर मैं constructor नाम से यहां पर class बनाऊंगा दू because हमारा topic ही है तो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ simply अच्छा इसके object ब constructor demo इसको आप लोग इस तरीके से भी object बना सकते हो और इस तरीके से last के अंदर braces लगा के object बना सकते हो जैसा भी आपको ठीक लगे इसमें कोई लिकत नहीं है आपने यह बना लिया ठीक है अब मैं अगर यहां पर कोई function call बनाता हूँ मालो मैंने यहां पर नाम लिखा set name यह मैं यहां पर करूंगा cd और यहां पर इसका नाम रखूंगा set name इस तरीके से तब यह call होगा ना और इसको इसको पर क्लिए check भी कर लेते हैं मैं यहां पर आया और इसको मैंने यहां पर सबसे पहले तो मुझे error दे लिया जोज मैंने यहां पर function keyword नहीं लिखा मैं इसको यहां पर आगे refresh करता हूँ यहां पर देखो hello आगया ठीक है अगर मैं इसको यहां पर call नहीं करता हूँ तो यह तो function call हो गई नहीं बट जैसा मैंने आपको बताया जो चुक्षक्टर होता है हमारा एक ऐसा function होता है जो automatically call होता है मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसको मैं यहां से हटा दूए एक बार के लिए मैंने यहां पर जाय करा एक function बनाया function underscore underscore construct इस नाम से और इसको इस तरह के से मैंने braces दे दिये and then इसके मैंने कुछ भी लिख दिया यहां पर लिख दिया करता हूँ तो यह अपने आप कोल हो गया मैंने क्या इस function को यहां पर कोल करा नहीं करा ना अपने आप कोल हो गया तो constructory होता है special function होता है अगर इस का लाँ आप लोग यहां पर दो कि construct one तो यह call नहीं होने वाला तो आपको अब आप बोलोगे कि या ठीक है हमने constructors बना दिया इसका को यूज भी बता दो कहां पर हम लोग इसको यूज करेंगे देखो मैं आपको बताता हूँ मालो आपना इस class के दर कहीं डेटाबेस को यूज के कनेक्शन को यूज करना जाते हो तो क्या कर सकते हो इसके अंदर ड प्रोपरटी है जिसका नाम है अब देता हूँ public $name और पहले इसका कोई नाम नहीं है और मैं चाहता हूँ कि यहां पर इसका कुछ नाम सेट हो जाए तो इसमें करऊँ यहां पर $this और नेम और यहां पर कर देता हूँ आने लिए तो इस तरीकी से नाम सेट हो सकता है बाद डिस्प्ले नेम से और बाद में इसको यहां पर यहां करवा सकता हूँ echo $this name और अब मैं यहां पर क्या करूँगा $cd डिस्प्ले ने यह function मैंने गोल कर दिया अब इसके अंदर नाम चेक करता हूँ तो क्या मिलेगा मुझे सबसे पहले तो मिल रहा है मुझे error पर यहां पर हमने इसके अंदर नाम सेट हो गया इवन इसको आप बोलोगे यहीं पर सेट कर दो जो यहीं पर सेट कर दो फिर इस तरीके से तो भी तो सेमी चीज आएगी ना इतना क्यूपंगा कर दिया आप यहां पर बात तो ठीक है लेकिन बहुत बार नाम हमारे ना से तो इसको करना चाहता हूं यहां पर लोग लेंगे डॉलर ने अब इसके लिए डॉलर नेंट यो परामेटर होते हैं उनके साथ यहां पर दिस लगाने की जरूथ नहीं पड़ती जो हमारी class की properties होती है उनके साथ दिस लगाने की जरूत पड़ती है ये जो name है न ये वाला ये ये वाला public वाला name है जो हमने line number 3 पे डिक्लियर कर रहा था और जो ये वाला name है ये कहां से है इस वाले parameter से अब देखो यहां पर क्या आ गया analysis तो इस तरीके से हम लोग constructor का use कर सकते है हाँ बहुत सारी programming language के अंदर multiple constructor बना सकते है बट PHP के अंदर हम लोग बस एक time पर एक ही constructor बना सकते है एक class का ये आपको ध्यान करने ये बहुत बार interviews के अंदर पूछे जाते है तो thank you so much for watching this video अगर इसमें कुछ doubt, कुछ confusion, कुछ issue है तो मुझे comment सेके अंदर पूछो मैं आपसे request करूँ कि please video को like करो channel को subscribe करो comment section में feedback दो ये आपके लिए completely free of cost है बट इससे मुझे बहुत value मिलती है और ये मेरा ptm का donation number है thank you guys, thank you for watching this video